वो खुद बोल रहे हैं न कि अंकल अंटी ने मुझसे बोला था कि लोगों तक बात पहुचनी चाहिए कि जैरी नहीं है तो लोगों तक तो यह बात भी पहुचनी चाहिए कि आज उनकी छोटी छोटी पोती है जे किराय के मकान में डली हुई है तो यह बात भी लोगों तक यहां से भगा देते हो क्योंकि वो बच्ची जब हमारे घर आये थी तब चार साल की थी कि राजवीर जी और सूरज जी पढ़ाई कर दे थे ग्वालियर में तो इस वज़े से अंसु को ले के आये थे ताकि हमारा घर हमेशा खरा बरा रहे मैं अकेली हूँ मेरे साथ थोड़ा बोलने चालने वाले रहे लेकिन आज अचानक ऐसा क्या हो गया कि उसकी पढ़ाई की खतम करके इन लोगोंने सब कुछ बरबाद कर लिया चंद पैसों के लिए और जो इनका पौडोसी है वीडियो बना बना के डाल रहा है वाइरल कर रहा है अपनी वीडियो इसके साथ असुनने ऐसा कहा है कि तुम लोग हमारी वीडियो जुगेरा बनाओ सपना बहुत गुसे में है क्योंकि इस वज़े से की रीजन क्या था क्यों भगाया तुमने उसको उस लड़की की जिन्दी की क्यों बरबात करी और क्यों उसे बुलाया और क्यों आज मने उसको भगा दिया जब तुमको उसकी जरूरत थी तब तब तुमने उसको अपने पास रखा आज तुमें उसकी जरूरत नहीं है तो तुमने उसे घर से भेघर कर दिया ये बहुत गलत बात है और गुस्सा हो रखे स्नैपीगल ने कहा ऐसी क्या गलती हो गई तुम भी वीडियो बना कर बताओ सोसल मीडिया पर कि हमसे मैंने ऐसा क्या किया है और जो तुम बार-बार मुझे कहते हो कि ये शादी कर लेगी शादी कोई खेल नहीं है आप लोगों को खेल समझाता होगा बहुत गुस्से मैं स्नैपीगल और उसने अंसु के बारे में बहुत कुछ कहा है क्योंकि उसने उन्होंने कहा कि अंसु की जिन्देगी पूरी बरबाद कर दी है ये लोग इनके वीडियो जोगे रहा बना रहे है ये अपनी चैनल को बढ़ावा दे रहे है और क्या कहते है सपना बहुत रोई है और अंसु भी बहुत रोई है वीडियो में आपने देखा होगा क्योंकि उन दोनों की बांडिंग इतनी अच्छी है कि वो एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते और बच्पन से ही अंसु उनके घर रही है और उसके साथ उसका काफी अच्छी बांडिंग है और पती उसके चले गए लेकिन उसने अंसु ने उसका बहुत साथ दिया अंसु रोरो कर बुरा हाल होगा है कि मैं सपना के साथ रहना चाहती हूँ इन्होंने मुझे नहीं रहने दिया और देख सकते हूँ आप इनका जैरी है ये